नगर परिशद धलौजी के तहत लाहौली बार ने सुभा सबेरे एक व्यक्ति पर रिच ने हमला कर घायल कर दिया। मदन को लोगों ने घायला वस्ता में नागरिक अस्पताल धलौजी पहुचाया। वहाँ चकित्सकों द्वारा उसकी हालत को देखते हुए चमबा मेडिकल कॉलेज रैफर कर दिया है। लोगों में दहशत है। कर दिया। और का एंचा एंचाप, जाया एंभी बगार हाद, ईह जोगार कैना हाद जरूरिय में आड़न, सबşallah पुआए। झाय जो जोगार aller एंचाज़ करना। इंटर गार का भीर ल Hungarianे जोची गए। ऑची मथरची रहादादा Yuk और मैं दिहा झालेगी अचाने वहां से भालू आगे, भालू ने अटाइक कर दिना। ति इसके वास होके गाओं के लोग वहां पहुंच गों, लोग उजे चुड़ाया है। दिव्वेहमाचल टेवे के लिए धलाओजी से कुल्दीप भादवाज की रिपोर्ट नगर परिशद धलाओजी के तहत लाहौली बार में सुबह सबीरे एक व्यक्ति पर रिच्ट ने हमला कर घायल कर दिया। जानकारी के मताबिक लाहौली निवासी मदन लाल घर से शब मंदिर की और जा रहा था कि अचानक रास्ते में रिच्ट ने हमला कर दिया। मदन के शोर मचाने के बाद तुरंत आसपास के लोग मौके पर पहुच गए। लोगों को शोर मचाते देख रिच भाग गया। लेकिन रिच्ट ने मदन की बाजू और पीठ पर नाखनों से कमभीर चोर पहुचाई है। मदन को लोगों ने घायला वस्ता में नागरिक अस्पताल धलोजी पहुचाया। वहाँ चकित्सकों द्वारा उसकी हालत को देखते हुए चंबा मेडिकल कॉलेज रैफर कर दिया है। लोगों में दहशत है। कर दो कि पहलें है। लोगों में नहीं कर दो कि याज़ाग्ए पहले है। को कहाँ कर दोच्छास को देखते हुचाया। अब आजी मादनची अजी मेरा नाम मदलनालीजी मेरा इस मंदर गया था अचाने वहासे भालू आगे भालू ने भालू है आटाइक कर दिनुदिए अजीश के वास होपे गाओं के लोग वह पूंच को यह विजे चुड़ाया गया दिव्वेहमाचुल टीवी के लिए डलहोजी सेख कुलदीप भादवाज की रिपोर्ट